नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
shiv sena का अपने मुखपत्र सामना से भाजपा पर निशाना, कहा कई लोगों के पेट में दर्द हो रहा है। जी हां, महाराष्ट्र में रोज नए राजनीतिक समीकरण बन रहे हैं। माना जा रहा है कि शनिवार को शिवसेना, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस सरकार बनाने के लिए राज्यपाल के पास जाएंगे। इसी बीच शिवसेना ने भाजपा पर अपने मुखपत्र सामना के जरिए दोबारा निशाना साधा है। सामना में राष्ट्रपति शासन की आड़ में घोड़ा बाजार शीर्षक से संपादकीय लिखा गया है। संपादकीय में शिवसेना का कहना है कि नए समीकरण से कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है। पार्टी ने लिखा कि कौन कैसे सरकार बनाता है देखता हूं। अपरोक्ष रूप से इस तरह की भाषा और कृत्य किए जा रहे हैं। ऐसे श्राप भी दिए जा रहे हैं कि अगर सरकार बन भी गई तो कितने दिन टिकेगी देखते हैं। नेशनल प्रेस डे पर ममता बनर्जी का पत्रकारों से आग्रह, निडर होकर करे सत्य की रिपोर्टिंग। जी हां, राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ने मीडिया को लोकतंत्र का चौथा स्तंभ बताते हुए पत्रकारों से निडर होकर सत्य की रिपोर्टिंग करने का आग्रह किया है। साथ ही ममता बनर्जी ने राष्ट्रीय प्रेस दिवस पर पत्रकारों से सत्य खबरों की रिपोर्टिंग करने को कहा है। राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने ट्वीट किया है कि राष्ट्रीय प्रेस दिवस के मौके पर सभी पत्रकारों को मेरी शुभकामनाएं। मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। उन्होंने कहा कि हमेशा निडर होकर सच्चाई की खबरों को रिपोर्ट करें। उन्होंने पत्रकारों को रविंद्रनाथ टैगोर के अमर शब्दों से प्रेरित होने को कहा है, जिसमें उन्होंने कहा था कि जहां मन बिना भय के होता है और सिर ऊंचा रखा जाता है। दूरसंचार कंपनियों को बकाया भुगतान से मिल सकती है राहत, वित्त मंत्री ने दिए संकेत। जी हां, सरकार संकट के दौर से गुजर रहे दूरसंचार क्षेत्र को बड़ी राहत दे सकती है। उसकी ओर से कंपनियों के बकाया भुगतान को लेकर छूट दिए जाने की संभावना है। वित्त मंत्रालय ने शुक्रवार को कहा कि सरकार वोडाफोन आइडिया लिमिटेड और भारती एयरटेल को बकाया भुगतान को लेकर वित्तीय राहत पर विचार कर रही है। एयरटेल और वोडाफोन आइडिया पर कुल बकाया बानवे हजार करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। सुप्रीम कोर्ट पिछले दिनों ब्याज सहित इस बकाये को चुकाने का आदेश दिया था, जिसके बाद दोनों कंपनियों ने सरकार से राहत की गुहार लगाई है। वित्त मंत्रालय ने संकेत दिए हैं कि यह राहत भुगतान माफी अथवा इसके तरीके से बदलाव को लेकर हो सकती है। कांग्रेस के बड़े नेताओं संग सोनिया की बैठक, आर्थिक मुद्दों पर modi सरकार को घेरने की तैयारी। जी हां, कांग्रेस संसदीय रणनीति समूह की पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी के आवास पर बैठक हुई। इस बैठक में आर्थिक मोर्चे पर modi सरकार को घेरने की रणनीति पर चर्चा हुई। कांग्रेस पार्टी आर्थिक मंदी के मुद्दे पर 30 नवंबर को रामलीला मैदान में रैली करने जा रही है। देश की अर्थव्यवस्था को लेकर कांग्रेस लगातार modi सरकार पर हमलावर है। इसके लिए पार्टी ने सरकार के खिलाफ देश भर में प्रदर्शन का ऐलान किया है। राहुल गांधी लगातार modi सरकार को निशाना बना रहे हैं। आर्थिक मुद्दों पर वह केंद्र सरकार से लगातार सवाल पूछ रहे हैं।
जारी हुई 21 शहरों की रैंकिंग, मुंबई का पानी है सबसे शुद्ध तो दिल्ली का है सबसे खराब। जी हां, केंद्रीय खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के मंत्री रामविलास पासवान ने शनिवार को पानी की गुणवत्ता की रैंकिंग जारी की है। भारतीय मानक ब्यूरो ने इसकी रिपोर्ट जारी की। मंत्री ने कहा कि हम किसी सरकार को दोष नहीं दे रहे हैं, पूरे देश से पानी की शिकायत की खबरें आ रही हैं, हमें गंदे पानी से देश को बचाना है। पासवान ने दिल्ली सहित देश भर में 20 राज्यों से लिए गए पीने के पानी के नमूने की जांच रिपोर्ट शनिवार को जारी की है। इस रिपोर्ट में पहले नंबर पर मुंबई रहा, यहां का पानी हर मानक पर पास हुआ है। दूसरे नंबर पर हैदराबाद और तीसरे नंबर पर भुवनेश्वर है। वहीं दिल्ली का पानी सबसे खराब है। पानी की गुणवत्ता की जाँच 10 मानकों पर की गई थी। झारखंड विधानसभा चुनाव में पुराने कांग्रेसियों को पाले में लाने में जुटा है जदयू। जी हां, विधानसभा चुनाव की तस्वीर लगभग साफ हो गई है। गठबंधन से लेकर उम्मीदवार तक सभी पार्टियों ने अपने पत्ते खोल दिए हैं। उम्मीदवार की घोषणा के साथ नेताओं के रूठने मनाने के साथ दल बदल भी शुरू हो गया है। ऐसे में जदयू congress में सेंध लगाने की कोशिश में है। बुधवार को जदयू चाईबासा में बागुन सुब्रुरई के बेटे विमल सुब्रुरई को अपने पाले में लाने में सफल रहा है। इसके अलावा भी कई नाम चर्चा में है। पार्टी के महासचिव सह प्रवक्ता श्रवण कुमार ने बताया कि पार्टी अपने बूते सभी विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ रही है। इसके साथ ही पार्टी अपने संगठन को मजबूत करने में भी जुटी हुई है। अब जनसंख्या नियंत्रण पर बनेगा कानून, pm narendra modi भी हैं सहमत। जी हां, केंद्रीय पशुपालन एवं डेयरी राज्य मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने शुक्रवार को कहा कि अनुच्छेद 370 और राम मंदिर के बाद अब जनसंख्या नियंत्रण पर कानून बनेगा। प्रधानमंत्री भी इसके लिए सहमत हैं। जिस तरह से देश की जनसंख्या बढ़ी है उसका बोझ देश सहन नहीं कर पा रहा है। उन्होंने कहा कि दिल्ली प्रदूषण के चलते उसकी स्थिति खराब हो गई है। यह गाँव के आदमी का तो रहना मुश्किल हो गया है। वह पूर्व सांसद चौधरी बाबूलाल के जयपुर हाउस स्थित आवास पर पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि वर्ष 2014 में जब वह सांसद थे तब जनसंख्या नियंत्रण कानून विधेयक पर सबसे पहले उन्होंने दस्तखत किए थे।